हेलो स्ट्रेंट्स आज हमें क्लास्ट माइब ता चैपिल नबर 11 वर्क एट इनर्जी की निवाइबर को सॉल्ड करना है इसका जो फर्स टॉपिक था कि वर्क दन कब होता है और कब नहीं होता है तो यहां पर हम निमेरिकल है, महीं थो निमेरिकल आज आपको सॉल्प करके बतारी हूँ साइड बाए साइड में आपको टैक्सबूक के सार्य एक्सषाब सॉल्प करके बताते हैं start करते हूँ first हमारी example है a force of 5 Newton is acting on an object जो force में हमाना इतनी मिलता है 5 Newton का है ठीक है आपको पता है नो force की unit क्या है? Newton ठीक है इसी object पर force लगा है the object is displaced through 2 meter in the direction of the force force जिस direction में लगा है वहां से जो object है वोस 2 meter क्या हुई है is displaced हुई है आगे की तरफ गए हुई है अब आपको पताना है उसमें बहुत डर्न कितना हुआ है ठीक है यहां पे एक figure दिया हुआ है आपको example में किस figure में आते हो यह हमारा object है इस object पे हम भी क्या रखाया 7 Newton का force लगा है ठीक है हमारे पास force कितना दिया हुआ है 7 Newton ठीक है displacement को force को हम किसे denote करते है S से ठीक है displacement को किसे denote करते है S is equal to atlas कितना दिया हुआ है 2 meter हमें क्या बताना है बंदल निकाना है ठीक है तो work का formula क्या होता ही में पता होना अची W is equal to S into S अगर आपने यह topic पढ़ा होगा तो आपका पता होगा कि work is equal होता है force और displacement के product is equal होता है ठीक है तो अब यहां तो हम दैल्यू लिखेते force हमारे पास कितना है 7 Newton and displacement हमारे पास क्या है 2 meter यह कितना हो गया 7 पूजा 14 Newton नीटर ठीक है या हम लिख सकते हैं तो is equal to 14 zone ठीक है जो यह zone होता है यह क्या होती है work की unit होती है तो हमारा work इसमें कितना होगा है 14 zone ठीक है आपको यह अच्छा समझ आ गया अब हम नेस्ट करते है जो आपकी exercise में दिया हुआ है first question ठीक है तो आपके यह first question है book में page number 148 पर first question है एक force of 7 newton acting on an object एक force है 7 newton जो है किसी object पर act करता है ठीक है the displacement is 8 meter अब इसकी displacement जो है 8 meter है direction ठीक है इसकी direction जो है force की direction जो है what is the work done work done कितना हुआ same as ठीक है तो same हम इसलिए पहरे तो हमारे पास x force कितना दिया हुआ है 7 newton next displacement हमें कितना हुई है एक मीटर ठीक है और अब हमें क्या निकालना है बहुत निकालना है आपको बहुता formula पता है क्या होता है डलो क्या होता अब तक तो क्या होता है f into s force हमारे पास कितना है 7 newton displacement कितनी है 8 meter इसकी multiply कर दो एक 7 जा या 7 जा 56 6 Newton meter या पर हमका ने सकते हैं बहुत इस इपार 2 56 जूर यह हमारा होगया यह बहुत ही इसी था यह दोनों numerical आगे जैसे से टिपिकल आते जाएंगे मैं आपके कराती जाओं के टॉंटे के साथ साथ किस्ट्रेंट्स मेरे वीडियो को लाइक करने मँख भूलना और चैनल को 楽 Wisconsin अपर जा सब्सक्राइब मिविया감, सब्सक्राइब चरन करना OLED पास्वज सुस्ट्रेंट्स WAT